Hello friends, welcome to Seekho CA Student. मेरा नाम है आशीष। आज हम रिवाइज करेंगे सेट ऑफ। अच्छा, सेट ऑफ के लिए ना ये एक पेज मैंने बनाया है नोट्स का, ये बहुत सफिशिएंट है, इसको बस ध्यान से सुन लेना। इसके बाद मैं छोटे-छोटे पॉइंट्स बताऊंगा, वो पढ़ लेना, उसके बाद आपको सेट ऑफ में कभी दिक्कत नहीं आएगी। देखो सेट ऑफ में क्या होता है, सबसे पहले आता है सैलरी। मैं बस लॉसेस की बात करूंगा कि उस हेड का जो लॉस है वो किसकी इनकम से सेट ऑफ होगा। तो ध्यान से सुनना, सैलरी का लॉस होता ही नहीं है। तो भैया सैलरी का लॉस हमें जब होता ही नहीं है तो किसी की भी इनकम के साथ सेट ऑफ भी नहीं होगा, ठीक है। तो सैलरी का तो लॉस ही नहीं होता, तो बात ही नहीं करेंगे सैलरी की तो, ठीक है। लेकिन सैलरी की जब इनकम होती है तो उसमें से कौन-कौन सा लॉस माइनस हो सकता है वो अभी हम आगे पढ़ लेते हैं। उसके बाद आता है income from house property. House property का जो भी लॉस है ना, सबसे पहले तो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम के साथ सेट ऑफ होगा, मतलब इंट्रा ट्रांजैक्शन होगी। इंट्रा ट्रांजैक्शन मतलब हाउस प्रॉपर्टी के अंदर अंदर ही, तो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम से ही उसका लॉस सेट ऑफ होगा। फिर जो लॉस और बच गया तो और, और ज्यादा बच गया तो इंटर ट्रांजैक्शन भी होगी, मतलब अदर, अदर जितने भी हेड्स हैं उनसे भी सेट ऑफ हो सकता है और सैलरी से भी सेट ऑफ हो सकता है, किसी भी हेड से सेट ऑफ हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम दो लाख तक ही हो सकता है बस, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। और ये कैरी फॉरवर्ड भी हो सकता है, हाँ, अगर मान लो दो लाख तक भी आपने कर दिया इंटर हेड, किसी भी हेड में कर दिया, किसी भी हेड की इनकम से आपने हाउस प्रॉपर्टी का लॉस सेट ऑफ कर दिया, अभी भी बचा है तो आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। इसमें जरूरी नहीं है कि आपने जो रिटर्न है वो टाइम पे फाइल करी हो, ड्यू डेट पे फाइल की हो। देखो जब भी हम कैरी फॉरवर्ड करते हैं ना, आठ साल, चार साल, अनलिमिटेड ईयर्स, तो उसके लिए ना एक ये भी कंडीशन होती है कि रिटर्न क्या टाइम पे आपने फाइल करी है। अगर इस केस में आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं भी करी हाउस प्रॉपर्टी में, तो आपको आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा। अच्छा, ये चीज़ है ना बस अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन और इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के लिए ही होती है कि रिटर्न फाइल नहीं भी करी तो भी आठ साल के लिए हो जाएगा या अनलिमिटेड टाइम के लिए हो जाएगा, लेकिन ये और अदर उसके लिए नहीं होती। बाकी सब हेड्स में आपको टाइम पे रिटर्न फाइल करनी ही करनी पड़ेगी। आगे चलते हैं, आगे आता है पीजीबीपी। देखो पीजीबीपी जो है आपका बिजनेस है, प्रोफेशन है, उसमें तीन तरीके की इनकम होती है। एक तो होती है स्पेकुलेटिव, एक होती है स्पेसिफाइड थर्टी फाइव एडी का बिजनेस, एक होता है नॉर्मल बिजनेस जो आपका अदर बिजनेस है, कोई भी नॉर्मल बिजनेस जो है मैन्युफैक्चरिंग का, आपका प्रोफेशन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो देखो स्पेकुलेटिव बिजनेस की जो इनकम है ना, स्पेकुलेटिव बिजनेस क्या है, जैसे इंट्राडे ट्रांजैक्शन करिए आपने, सेल परचेज करिए शेयर्स की इंट्राडे में, तो वहाँ स्पेकुलेटिव में आता है, ठीक है। डेरिवेटिव स्पेकुलेटिव में नहीं आता, डेरिवेटिव आपका नॉर्मल बिजनेस में काउंट होता है, ये याद रख लेना, ठीक है। तो स्पेकुलेटिव में क्या होता है, स्पेकुलेटिव का कोई भी लॉस है, कोई भी लॉस है तो वो सेम इनकम पे ही सेट ऑफ होगा और कहीं भी पूरी दुनिया में कहीं भी सेट ऑफ नहीं होगा, बस सेम इनकम पे ही होगा, मतलब स्पेकुलेटिव की इनकम पे ही होगा। और अगर नहीं हुआ और बच गया तो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, लेकिन कितने सालों तक, बस चार सालों तक। और रिटर्न तो आपको ड्यू डेट पे फाइल करनी ही करनी पड़ेगी, ड्यू डेट के बाद करी तो ये कैरी फॉरवर्ड भी नहीं होगा, तो चार साल तक ये कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, ठीक है, ये याद कर लेते हैं, चार साल। उधर क्या था, हाउस प्रॉपर्टी में आठ साल, यहाँ पर पीजीबीपी के इस वाले में कितना है, चार साल स्पेकुलेटिव में। स्पेसिफाइड थर्टी फाइव एडी का अगर आपको लॉस है ठीक है, थर्टी फाइव एडी की बहुत सारी होती हैं, हमने देखा था होटल वाली, वेयर हाउस वाली, शुगर वाली, मतलब बहुत सारी होती हैं। उस, उस पूरी लिस्ट में ना अगर कोई लॉस हुआ है आपको उस बिजनेस में तो वो सेम इनकम पे ही सेट ऑफ होगा। मतलब अगर होटल इंडस्ट्री का लॉस हुआ है तो क्या हम उसमें क्या नाम है वेयर हाउस वाली में सेट ऑफ कर सकते हैं? हाँ कर सकते हो। थर्टी फाइव एडी का ही लॉस होना चाहिए, थर्टी फाइव एडी की ही इनकम होनी चाहिए, हो जाएगा। उसके अलावा किसी और की इनकम में वो सेट ऑफ नहीं होगा और कैरी फॉरवर्ड हो सकता है अनलिमिटेड टाइम के लिए। ये अनलिमिटेड का साइन है, इन्फिनिटी है वैसे ये, तो ये अनलिमिटेड टाइम तक सेट ऑफ हो सकता है, ठीक है। इन्फिनिटी का ये सिंबल होता है, तो ये इन्फिनिटी है तो अनलिमिटेड टाइम तक हो सकता है और रिटर्न आपको ड्यू डेट पे फाइल करनी पड़ेगी। अच्छा, अब नॉर्मल बिजनेस का अगर कोई लॉस हो गया तो भैया नॉर्मल बिजनेस का अगर कोई लॉस हो गया ना तो पहले तो देखो इस पीजीबीपी की कोई भी इनकम है उसके साथ सेट ऑफ करो। कोई भी इनकम मतलब क्या, स्पेकुलेटिव इनकम, स्पेसिफाइड 35 एडी की इनकम है उससे भी, हाँ उससे भी हो जाएगा। मतलब नॉर्मल बिजनेस का जो लॉस है वो पहले तो पीजीबीपी की इनकम से ही सेट ऑफ होगा, चाहे नॉर्मल की है, स्पेसिफाइड की है या स्पेकुलेटिव की, जो भी इनकम बची है, ठीक है, उससे माइनस हो जाएगा। लेकिन फिर उसके बाद इंटर ट्रांजैक्शन भी जाएगा, मतलब अभी और लॉस बचा है तो वो कैपिटल गेन से, अदर सोर्सेज से, हाउस प्रॉपर्टी से भी माइनस होगा, लेकिन सैलरी से नहीं होगा। एक चीज ये याद रख लेना कि पीजीबीपी की जो भी, जो भी लॉस होता है पीजीबीपी का नॉर्मल बिजनेस का, वो कभी भी सैलरी से सेट ऑफ नहीं होता। स्पेसिफाइड और स्पेकुलेटिव तो हो भी नहीं सकते, वो तो अपने आप से ही होते हैं। तो नॉर्मल क्या होता है, सैलरी से नहीं हो सकता, ठीक है, सैलरी से नहीं हो सकता और सबसे हो सकता है। और भी बच गया तो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा आठ सालों तक, और इसमें भी रिटर्न ड्यू डेट पे फाइल करनी जरूरी है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कैपिटल गेन। अच्छा, कैपिटल गेन लॉस के लिए ना मैं बता दूं, मेरे सर ने एक चीज बताई थी कि लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस और शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस। देखो लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस को आप समझो Mukesh Ambani, short term capital loss को आप समझो अनिल अंबानी। ये बीबी सर ने बहुत अच्छे से बताई थी ये चीज़, ये मेरे को अच्छी भी लगी थी, आज तक याद भी रही, और ये सेक्शन में ये वाला पॉइंट तो मैं कभी नहीं भूला। देखो लॉन्ग टर्म क्या हो गया मुकेश अंबानी, शॉर्ट टर्म हो गया छोटा भाई हो गया अनिल अंबानी, ये बड़ा भाई छोटा भाई। देखो अनिल अंबानी को अगर कोई लॉस हुआ, अनिल अंबानी को कोई लॉस हुआ तो वो अनिल अंबानी ही भुगत सकता है या फिर मुकेश अंबानी भी भुगत सकता है, मुकेश अंबानी हेल्प कर सकता है, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही सेट ऑफ होगा लॉस, और कोई भी उसकी हेल्प नहीं करेगा। भाई अनिल अंबानी की कोई मदद कर सकता है? नहीं कर सकता, उसका भाई ही कर सकता है, तो वो खुद कर सकता है या उसका भाई कर सकता है। अगर अभी भी लॉस बचा तो वो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा आठ सालों तक, ठीक है, और उसमें भी रिटर्न फाइल करनी जरूरी है। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस, भैया मुकेश अंबानी को लॉस हो गया तो मुकेश अंबानी को अगर लॉस हो गया ना तो वो भैया सेम कैपिटल, मतलब उसकी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में ही सेट ऑफ होगा और किसी में आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, क्योंकि मुकेश अंबानी का लॉस ये लोग बियर नहीं कर सकते। मुकेश अंबानी का लॉस हुआ तो भैया वो तो भाई बिलियंस का होगा, वो भाई खुद ही जाने, अनिल भी हेल्प नहीं कर सकता। तो long term capital loss long term capital gain में ही सेट ऑफ होगा, ठीक है। और बचा तो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा आठ सालों के लिए, यहाँ भी रिटर्न मैंडेटरी है फाइल करनी ऑन ड्यू डेट। आगे बढ़ते हैं, अदर सोर्सेज का लॉस। देखो अदर सोर्सेज के दो तरीके के लॉस होंगे बस आपके, हाउस प्रॉपर्टी सॉरी हॉर्स के ये होते हैं owning and maintenance of horse, ठीक है, जो हॉर्स रेसेस होती हैं, तो ये हॉर्स, हॉर्स के और अदर्स के। देखो बस ये अदर सोर्स में दो याद रखने हैं। हॉर्स के क्या होगा, हॉर्स की अगर कोई भी लॉस हुआ है तो हॉर्स की ही इनकम से सेट ऑफ होगा, मैंने सेम लिख दिया, मतलब हॉर्स की ही सेट उससे इनकम से सेट ऑफ होगा और कहीं से नहीं होगा, मैं सेम इनकम लिख देता हूँ, ठीक है। कैरी फॉरवर्ड हो सकता है चार सालों तक, रिटर्न ड्यू डेट पे फाइल करनी जरूरी है। लेकिन अदर का क्या हुआ, जैसे अदर हो गई, कोई भी हो गई, पेंशन इनकम हो गई या अदर बहुत सारी इनकम होती है जो इधर अदर सोर्सेज में आती हैं, उनका क्या होगा, पहले तो वो इंट्रा हेड में होगी। इंट्रा हेड मतलब, मतलब आपका अदर सोर्सेज का कोई भी प्रॉफिट है, चाहे हॉर्स का प्रॉफिट है या किसी और बैटिंग गैम्बलिंग लॉटरी का है, पेंशन का है, कुछ भी है, उधर से ही उसका सेट ऑफ होगा, ठीक है। फिर होगी वो inter set off, inter set off मतलब अदर उसमें सेट ऑफ होगी, ठीक है। उसके बाद कैरी फॉरवर्ड कभी नहीं होगी, मतलब इसका याद रख लेना, अदर सोर्सेज की कैरी फॉरवर्ड कभी नहीं होती। वैसे एक बात बताऊं, अदर सोर्सेज का ना लॉस भी इतना ज़्यादा कर होता नहीं है। लॉस असलियत में बिजनेस लॉस होता है, कैपिटल लॉस होता है, ठीक है। हाउस प्रॉपर्टी में भी लॉस आ जाता है क्योंकि सेल्फ, मतलब अगर आपकी, अ, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है उस केस में आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर नहीं आता है अदर सोर्सेज में जनरली। तो अगर आता भी है तो क्या होगा, पहले इंट्रा होगी, मतलब अपने अंदर ही होगी, चाहे किसी की भी इनकम हो, फिर इंटर भी हो जाएगी, लेकिन कैरी फॉरवर्ड नहीं होगी बस, ठीक है। अब अन-, अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन के लिए पॉइंट सुन लीजिए। अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन पीजीबीपी में होता है। Any income other than salary, salary में नहीं होगा। जब भाई साहब पीजीबीपी को ही हमने सैलरी में अलाउ नहीं किया, यहाँ देखो पीजीबीपी की इनकम को भी हमने क्या कह दिया था, सैलरी से दफा कर दिया था। हमने कहा भैया इंट्रा हो जाएगी, इंटर कर देंगे, किसी में भी कर देंगे, लेकिन सैलरी में नहीं करेंगे। तो भैया फिर अनऑब्जर्व डेप्रिसिएशन को क्यों सैलरी में कटवाएंगे? तो सैलरी अगर सैलरी इनकम है ना, उसमें से अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन माइनस नहीं होगा। अच्छा, अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन होता क्या है, हमारे पिछले साल का डेप्रिसिएशन जो बचा हुआ है अभी तक, ठीक है, उसको भी तो सेट ऑफ करना है। ये अनलिमिटेड टाइम तक सेट ऑफ होगा, ठीक है। और इसमें रिटर्न अगर टाइम पे फाइल नहीं करी तब भी चलेगा, ये फिर भी कैरी फॉरवर्ड होता रहेगा। देखो डेप्रिसिएशन कैसे माइनस होता है वो मैं आपको सिखा देता हूँ। जब पीजीबीपी में क्या करते हैं, पहले ना करंट ईयर का डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं, जो भी आपका करंट ईयर का डेप्रिसिएशन है। उसके बाद आपका जो भी ब्रॉड फॉरवर्ड बिजनेस लॉसेज हैं या प्रोफेशनल लॉसेज हैं जो पिछले साल से चलते आ रहे हैं उनको माइनस करेंगे। इसको सेकंड प्रायोरिटी देनी है। थर्ड प्रायोरिटी होगी अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन की। भैया ऐसा क्यों रखा है, मैं तो पहले बिजनेस नहीं, मैं तो पहले अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन माइनस करूंगा फिर ये, तो आप बुद्धू हो। क्यों? क्योंकि भाई पहले तो करंट ईयर के डेप्रिसिएशन माइनस कर लो, फिर पिछले साल के बिजनेस लॉसेज माइनस कर लो, क्योंकि आपको भी पता है वो बस आठ साल तक ही कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं, उसके बाद तो कैरी फॉरवर्ड ही नहीं होंगे, तो उसको यूटिलाइज कर लो, ठीक है। स्पेकुलेटिव है तो वो तो भैया चार साल तक ही होगा, ठीक है।
तो उसको कर लो। फिर उसके बाद क्या होगा, अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन जो है फिर उसकी बारी आएगी, क्योंकि अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन वैसे भी अनलिमिटेड टाइम के लिए है, मतलब सब कुछ माइनस कर कर आके जो बचा फिर अनअब्जॉर्ब के यूज कर लेना, ठीक है। तो इस तरह ये सारी चीज़ें चलती हैं। इसके बाद अगर आप क्वेश्चन आंसर्स करोगे ना तो आपका ईजिली सॉल्व हो जाएगा, मैं ये मान के चलता हूँ, और आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट याद रखना है, इसमें थोड़ा सा लोगों को डाउट होता है कि नॉर्मल बिजनेस की जो लॉस है क्या वो इनके भी इनकम से हो सकती है, तो हाँ इनके भी इनकम से हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा कई बार मैंने कुछ क्वेश्चंस में देखा है, मैं आईसीआई की बात नहीं कर रहा, ये स्टडी मटेरियल की बात नहीं हो रही, कुछ टीचर्स की बुक्स में हो रहा है। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस होता है ना, पता है क्या कहाँ से सेट ऑफ कर देते हैं उसको, मैं बताता हूँ। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस को सेट ऑफ कर रखा है बिजनेस इनकम से, और ये लॉन्ग टर्म कैपिटल का लॉस है, मुकेश अंबानी का लॉस हुआ है, वो खुद की भी मदद करेगा अपनी, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही माइनस होगा, नहीं हो रहा तो भैया कैरी फॉरवर्ड करो आठ साल के लिए। एक बार जल्दी जल्दी रिवाइज कर लेते हैं। हाउस प्रॉपर्टी आठ साल तक रिटर्न, देखो रिटर्न फाइल करनी सब में ज़रूरी है, बस एक हाउस प्रॉपर्टी में नहीं है और किसमें नहीं है, अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन में, हमने याद कर लिया। अब क्या हुआ, हाउस प्रॉपर्टी आठ साल तक, पीजीपीपी में स्पेकुलेटिव चार, नॉर्मल आठ और स्पेसिफाइड अनलिमिटेड, ठीक है। कैपिटल गेन में दोनों आठ आठ सालों तक है। अदर सोर्सेज में हमें पता था हॉर्स वाला चार सालों तक है, जैसे कि वो हमारा स्पेकुलेटिव होता है ये उसकी तरह ही है, चार सालों तक है, लेकिन अदर हमारा कैरी फॉरवर्ड होता ही नहीं है, ठीक है। अनएब्जॉर्ब्ड अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन अनलिमिटेड टाइम के लिए। अच्छा, अब ना मैं कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स दिखा देता हूँ आपको। आपको पढ़ना हो तो अभी ऐसे ना पॉज करके पढ़ लेना। जो भी मैंने आपको ये टेबल बनवाई वो आपको इसमें से मिल जाएगी कि क्या चीज़ है। देखो ये कह रहा है कि सेम हेड में जब इंट्रा ट्रांजैक्शन करते हैं तो सेम हेड में हम सेट ऑफ कर सकते हैं, लेकिन किस किस को नहीं कर सकते, तो स्पेकुलेटिव बिजनेस को नहीं कर सकते। स्पेकुलेटिव बिजनेस का जो लॉस है वो स्पेकुलेटिव बिजनेस इनकम से ही होगा, स्पेसिफाइड बिजनेस का लॉस स्पेसिफाइड बिजनेस इनकम से ही होगा set off. Long term capital loss भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही सेट ऑफ होगा, ये भी अपने खुद के हेड में सेट ऑफ नहीं हो सकता, मतलब शॉर्ट से नहीं हो सकता, ठीक है। ऐसे ये हॉर्स रेसेस वाला भी खुद से ही होगा, ये भी अदर सोर्सेज की इनकम से नहीं हो सकता, ठीक है। ये तो मैंने पढ़ा ही दिया ना, ये बस रिवाइज करवा रहा हूँ। ऐसे ही ये प्रोविजन थे कि इंटर हेड एडजस्टमेंट किस किस की हो सकती है और किस किस की नहीं। Inter हेड हेड एडजस्टमेंट सबकी हो सकती है, बस किसकी नहीं हो सकती। एक तो ये जो चारों थे वो तो एज it is आ जाएंगे, उसके अलावा शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस भी यहाँ पर जुड़ जाएगा, वो अपने आप से हो सकता है, लॉन्ग टर्म से हो सकता है, लेकिन अदर हेड में नहीं जा सकता। सैलरी में, सैलरी की इनकम से माइनस नहीं कर सकते, क्या वो पीजीपीपी में भी नहीं कर सकते, अदर सोर्सेज में भी नहीं कर सकते, हाउस प्रॉपर्टी में भी नहीं कर सकते। लॉस फ्रॉम बिजनेस जो भी होगा आपका वो सैलरी से सेट ऑफ नहीं होगा, बाकी किसी से भी हो जाएगा, ठीक है, जो नॉर्मल नॉर्मल बिजनेस लॉस होता है, ठीक है। तो ये मेरे को यहाँ पर बताना था, ये तो बस वो हो गया आपका। इसके अलावा ये भी बता दिया, ये भी बता दिया। हाँ, एक मैं आपको यहाँ प्रोविजन बता देता हूँ। देखो कभी भी है ना, जैसे कोई एंटिटी है, एंटिटी है वो उसमें आ, मतलब कुछ लोगों का शेयर है और वो दूसरी एंटिटी फॉर्म करने जा रही है, ठीक है।
हो सकता है ये जो लोग हैं ना वो दूसरी कंपनी में भी जब अमेलगमेट कर रहे हैं या डीमर्जर कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं ना, तो ये कुछ लोग उस कंपनी में भी पाए जाएं, ठीक है। तो ये देखना है पुरानी कंपनी में जो भी लोग थे ना वो 51% से अगर ज़्यादा थे या 51% थे और वो नई कंपनी में भी 51% हैं, तो इस कंपनी का लॉस ये कंपनी मतलब ले लेगी, ये कंपनी मतलब कैरी फॉरवर्ड कर लेगी, लेकिन मतलब सेट ऑफ हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पर जो जो लोग हैं और यहाँ पर बिल्कुल नए लोग हैं, या फिर इधर से एक बंदा है जिसके पास 25% शेयर है और वो इधर भी चले गया और उसके पास अभी भी 25% शेयर है, लेकिन बाकी लोग सारे के सारे नए हैं, ठीक है, तो ये लॉस सेट ऑफ नहीं हो पाएगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि पुरानी कंपनी में जो लोग 50% से ज़्यादा शेयर होल्डिंग रखते थे ना, 51 या 51 से ज़्यादा, वही नई कंपनी में भी 51% के शेयर होल्डर होने चाहिए, ठीक है। अभी एक केस देख लेते हैं, जैसे कि ये case mister A B C D पुरानी कंपनी में ये शेयर था, ठीक है, ए और बी का अगर कंबाइन करके देखूं तो 67% है, नई कंपनी में सी नहीं है, डी नया आ गया और ए और बी सेम है, लेकिन ए और बी का अगर कंबाइन अभी भी देखूं तो 68 है, तो पुरानी कंपनी के लॉसेस यहाँ नई कंपनी में मतलब सेट ऑफ हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा एक केस और देख लेते हैं जिसमें नहीं होगा ऐसा, वो कौन सा है, ए बी सी, इसमें भी ए बी सी सेम है लेकिन डी नया आ गया, लेकिन डी के पास भैया 75% का शेयर है, मतलब ए बी सी पुराने वालों के पास 100% का शेयर था, अब नया बंदा 75 में आ गया तो अब पुराने बंदों के पास बस 25% है, तो 51% नहीं है, तो यहाँ पर क्या होगा, हम सेट ऑफ नहीं करेंगे, तो, तो पुरानी कंपनी का कोई भी लॉस होगा नई कंपनी में सेट ऑफ नहीं होगा। और ये जो मैंने आपको सेक्शन पढ़ाया ना, इसके क्वेश्चन एक बार कर लेना। ये वैसे होता किसके लिए, क्लोजली हेल्ड कंपनीज के लिए होता है ये 51% वाली बात, ठीक है, जो मैंने आपको पढ़ाई। लेकिन इसकी एक एक्सेप्शन है कि अगर एलिजिबल स्टार्टअप है सेक्शन 80 IAC का, जो कि जिसको अभी 7 साल हुए हैं, तो उस केसेस में नहीं होगा, ठीक है, 51% केस नहीं देखना है। और किस में नहीं देखना है 51% केस, अगर आपको जो चेंज हुआ है वो टेक प्लेस हुआ है death of the share holder की वजह से, या फिर आपने जो चेंज हुआ है वो gift of shares to relative कर दिया है, ठीक है, अमेलगमेशन और demerger of a foreign company के केस में, तो ये केसेस एक बार खुद से पढ़ लेना, आईसीआई की आपको समरी में भी मिल जाएगा और आईसीआई की बुक में भी मिल जाएगा। इसके क्वेश्चंस लगा लेना, ज़्यादा मुश्किल आते नहीं है, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा प्रेशर भी नहीं डाल रहा। अच्छा, इसके अलावा क्या है, इसके अलावा देखो अमेलगमेशन, देखो अब अमेलगमेट हो रहा है, एक होती है पुरानी कंपनी, एक होती है नई कंपनी, ठीक है, कितने साल तक वो लॉसेस को मतलब कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। अब लॉसेस तो कैरी फॉरवर्ड मतलब दे दिए उसने, ट्रांसफर हो गए, लेकिन कितने साल तक होंगे, तो भैया देखो अमेलगमेशन, डीमर्जर, एक है फर्म कंपनी में तब्दील हो रही है, फर्म मैं लिख देता हूँ कन्वर्ट हो रही है कंपनी के अंदर, और एक है अनलिस्टेड कंपनी एलएलपी में कन्वर्ट हो रही है, ठीक है। ये चार केसेस है, चारों केसेस में ना फ्रेश 8 साल का टाइम मिलेगा, लेकिन डीमर्जर के केस में ना रिमेनिंग 8 सालों का टाइम मिलेगा बस। देखो सब में फ्रेश फ्रेश 8 सालों का टाइम मिल रहा है, बस डीमर्जर के केस में रिमेनिंग मिल रहा है, ये आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ एग्जामिनर खेल लेता है और बच्चे ये भूल जाते हैं, ये छोटे छोटे पॉइंट है, मेरे को तो याद रहते थे, मेरे को तो पेपर में याद था ये पॉइंट। एक मैं आपको और पॉइंट दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर स्पेकुलेटिव बिजनेस इनकम जो है वो इंट्राडे वाली होती है, जो इंट्राडे वाली ट्रांजेक्शन होती है ना शेयर मार्केट में, वो स्पेकुलेटिव बिजनेस इनकम ही होती है हमेशा। लेकिन जो डेरिवेटिव फ्यूचर लेकिन जो डेरिवेटिव फ्यूचर ऑप्शंस ये सब होते हैं ना, ये हमेशा नॉर्मल बिजनेस इनकम में ही काउंट होते हैं। इसी के साथ हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। I hope आपको समझ आया होगा। एक बार ये नोट्स उतार लेना, मैं ठीक है पॉज करके नोट्स उतार लेना, ये नोट्स बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि मेनली क्वेश्चन इस पेज की इंपॉर्टेंस है, इस पेज की बहुत इंपॉर्टेंस है। आपको बड़े बड़े पीजीबीपी के क्वेश्चंस और उसमें काम आएगी ये। मेनली तो यही पेज ही सब कुछ है, ठीक है। ये पेज अगर आपने बना लिया और समझ लिया ना, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इस चैप्टर में। Bye bye, I think next video में मिलते हैं, ये कंप्लीट हो चुकी है।